असकार साथियों हमारे एक साथी ने RPS के बारे में पूछा तो RPS जो है वो MVRH के उपर बॉक्स में लगे रहते हैं और इनको भी ठंडा जो है वो MVRH से ही किया जाता है MVRH जो ट्रांसफार्मर के तेल को रेडिटर में ठंडा करके जो उपर हवा फैंकता है तो RPS भी ठंडे होकर फिर छट के उपर हवा निकल जाती है इस परकार RPS को ठंडा किया जाता है RPS का कनेक्शन पावर सरकिट में ट्रेक्शन मोटरों की फिल्ड के पैरलल में किया जाता है ताकि फिल्ड में कोई भी ओवर करंट वगेरा होता है तो RPS के द्वारा मोटर की फिल्ड की सुरुक्षा होती है देखिए मोटर की फिल्ड की सुरुक्षा और भी सुनिश्चित की गई है कई तरीकों से लेकिन ये भी एक तरीका है इसके लिए RPS को लगाया जाता है और ये electrical technology से संबन दीते हैं इसलिए आप इतना ही जान लीजिए कि ये traction मोटरों की फिल्ड की सुरुक्षा के लिए लगाया जाता है धन्यवाद